दोस्तो आज आप सब लोगों को हम दिखाएंगे कि ये फोटो से कैसे आउटलाइन बना कर हम 3D में कॉनवर्ट करन सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करेंगे अगर अच्छा लगता है वीडियो और भी आगे वीडियो चाहिए तो कॉमेंट सस्क्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा अप लोग देखते तो जरूर लेकिन लाइक नहीं करते हो प्लीज आप जब देख रहे हो नीचे एक लाइक कर दीज ताकि आगे मैं बना पाऊ और भी वीडियो तो मुझे क्या ना थोड़ा खुशी मिलता है ट्वाहिण पसको ट्रूर ट्रब हाँ है झाल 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 झाल, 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 झाल झाल, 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 झा इसका थोड़ी पुरा क्लियरेंस करते हैं पहले आउड लेंज बना ले आओ और इसके बाद वन बाई वन करते हैं कहां से स्टार्ट करेंगा अभी स्टार्ट करते हैं तो पहले क्या करेबा हम ये जो पार्ट है इसको पहले क्वेट कर लेथे तो पहले क्या करगा इतना पार्ट हम लोग चूस कर लेंगे जितना हमें काम करना है है ऑर दिलेक काम करता हूँ इसका जो मेरे है इसको बिलेट कर देता नहीं तो क्या होगा डिष्ट हब करेगा बिलेट लेट कि डिलेट कि कि यह हो गया है और फिर हम तो तरह तरह करके सेट कर लेंगे कि इसके बाद एक तो तीर अच्या में सेट कर लेते ताकि कन्प्यूज ना हो यह वान करके कि राइट कि लिक करेंगे सेट रोकन करेंगे और स्टार्ट हैट देंगे दो ताकि उसके लिए आपका डिजन्स देखने में थोड़ा अच्छा रहा है इसके लिए दे रहा हूं है 2 mm और इसका दू का 3 mm कॉंस्टेंट हाइट ताकि टोटल होगा आपका 5 mm उसके बाद करेंगे एड तो देख लेते हैं कैसा हो रहा है अगर करेंगे अब स्टार्ट हाइट मिन्स क्या है मैं वह भी आपको दिखा देता हूं यह देखिए यह स्टार्ट हाइट क्या होता है यहां से जो यहां तक आया है ना यहां से यहां तक नीशे चे उपर यह स्टार्ट है उसके बाद में राउंड हुआ है देखिए तो वह तीन अमिम का हुआ है और नीचे का ट्वडल पांच अमिम का ठीक है तो फिर अभी करेंगे इसका अंदर का पार्ट तो साइट का होगा है आपका 6 mm और सेंटर का होगा है आपका 4 mm कि दोस्तों तो कंटिन्यू ऐसी करते हैं तो 1,2,3,4,5,6,4 लेते हैं पहले का हाइट देख लेते हैं इसका हाइट है टोटल अल्ड मोडल का 7 mm है तो हम इसको करेंगे 1 mm और इसको करेंगे 6 mm करेंगे एड़ यह हो गया आपका और इसके बाद 1,2,3,4,5,4 और इसको ले लिया और इसको करेंगे 1 mm और इसको अट एक देख सकते हैं कि कैसे बन रहा है गया इसको फिनिसिंग पॉड़क्ट बाद में देंगे पहले इसको क्लियर कर लेते हैं और इसके बाद आप लोगों को निसिंग पॉड़क्ट दिखाऊगा कि कैसे हो रहा है यह सब डेंट बगरा सब है ना यह सब ही किलियर हो जाए है ओके दस्ता तो चलिए आएका प्रोसेस करते हैं तो जल्दी में करते हो नहीं तो लेट हो जागा बहुत तो वान की काम करता हो ऐसे चूज़ कर लेता हूँ तो इसमें चूज़ करना बाकी है यह यहां देंगे 1 यहां देंगे 6 और अपका एड्ड और 1,2,3,4,5,6,7,8 वानने में आपसेट देके प्लैट में पुचा रहे देंगे करेंगे मार्श है तो देख पा रहे जासतों कि यह सब बन रहा है करके यह होगे देख और फिर हम आगे भी दिखाएंगे आप सेम प्रोसेस के लिए तो बाकी रहा इतना पूड़क्ट तो इस पूड़क्ट को हम जाएंगे है स्टाट हाइड 1, स्टाइंट हाइड 6 और यह हुआ आपका एड्ड यह हुआ और उसके बाद हम 1, 2, 3, 4, 5, 6 इतने पार्ट को आपशेट में 1 mm मारेंगे और सेम प्रोसेस रहाएगा 1 mm by 6 mm और मार जाए करेंगे इसको रहेगा बैट में टाइक फोरे में और यह हम करेंगे तो यह पार्ट आप लोगोंने देख लिए पहले इसको 1, 2, 3, 4, 5, 6 इम लोगों पहले में तोड़ा छोटा कर लेता होगा इनर फाइल में जाके पहले में पहले में पहले में पहले में पहले में तो आच्छा रहेगा 6 mm 1 2 2 3 2 3 5 6 इसे लिए फिर हम इसको एक शेप ले लेते हैं श्रिम्पल साश है जो बाड़ी का कार देगा हलका सराउंड और इसका साइज हम देख लेंगे तो इनका है बाड़ाय में हम बाड़ाय में में रखते हैं विट जितना भी हो चलेगा नो प्राबलम तो वन बाड़ाय में करते हैं पहले लेते हैं इनको वान से परड़ेटर में जाएंगे और पिल लेंगे ट्यू दून एक ही साइड में हैं पिल लेंगे थर्ड एट क्रॉस मार्क और मार जाए करके कल्कुलेट करेंगे तो यही आठ लगवाक आप एक बार रहे हैं इसका स्टार्ट हाइट दिया होता तो साइड अच्छा होता इसके स्टार्ट हाइट देना पड़ेगा तब जाके यह लुक आएगा अपका अच्छे से कंट्रल जेड मार रहा हूं और इसका स्टार्ट हाइट हम देंगे टू एम और मार जाए करेंगे अभी देख सकते इसका स्टार्ट हाइट देने से थोरा साइट का लूक चलाएगा दिखने में तो चली अगे का फेस का कर लेते सेम प्रोसेस करेंगे वान इसको पूरा करने से अच्छा है कि थोरा थोरा करें कि परते हैं काट कि इसके बाद इधर भी करते हैं कि जोन बूक कर दोने पार्ट कट होगा तो इसके बाद इधर करते हैं कट और इधर भी करते हैं कट अच्छिक है तो पहले लेंगे इसको टॉप तैन बॉटम कि बाद सेंड स्टार्ट हाइट दे देंगे तो हमें मार्ज हाई करेंगे क्याल्कुलेट का अप्शन क्यों है सायद मैंने मार जाई इसको क्रॉस मार्क नहीं करेंगे करेंट देंगे क्यों तो यह पार्ट भी है कि यह हो रहा है आगे का प्रसेस थोड़ा थोड़ा करके कंप्लेट करते हैं इसको लेंगे टॉप सिलेक्शन फिर बॉटम सिलेक्शन और फिर करके देखते मार जाई यह हलका सा मार का रहा है यह इसके लिए आ रहा है ताकि यह प्राब्लम है क्या करना परहे है कंट्रल जेट कर देते हैं और इस लेंग को कौपी करके पेस्ट करते हैं तो यह हो गया आपका फिर हम इसको करेंगे तू नमबर इसको करेंगे वन नमबर अब जैसे सब कुष्टा वैसी रहेगा करके हम देख लेते के सारा है हाँ तो लगभग अपका सई है फोराज सेप चेंज हो रहा है हम इसको कि इसको करन सेप चेंज हो रहा है अपका यह जो पार्ट है इस पार्ट को हम स्मूथ कर लेंगे इस पार्ट को हम स्मूथ कर लेंगे इस पार्ट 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 कर लेंगे क्लिट करेंगे तो ये पार्ट लगबख कम्प्लीट है हम ना इस पार्ट को थोड़ा कट कर लेंगे तो इसके लिए क्या करना पड़े गए हमें मैं इसी तरह एक देंगे और इस पार्ट को इस पार्ट से हम चुल रहें ताकि ये वो देखने में अच्छा रहे काहा है इसके पार्ट ही तो या वान च्यू ट्री और इसको जॉइन कर लेंगे हम और फिर इस पार्ट को जीरो कर देंगे तो ये पार्ट आपका रेडी हो गया है देख सकते हैं इस पार्ट रेडी हो गया है और फिर हम इसका आगे का पार्ट काम करेंगे तो इस पार्ट को हम थोड़ा काम करेंगे तो थोड़ा सा अभविल कर देते हैं ताकि ये ठीक से आए और इसको थोड़ा आगे करा देंगे ताकि वो आच्छे से जॉइंट होगा है जारे एक आई पॉइंट कर लेंगे और तो थो थोड़ा आगे तक देंगे और यहां पर भी मार के थोड़ा लेविलिंग पका कर लेंगे तो रहता है तो देख सकते हैं तो यह हो रहा है करके हैं तो चलिए इसको लेते हैं रहल स्विप फर्स वान शेकेंड तो थर्ड स्टार्ट हाइट तो वेमेंड और फिर मार जाए करके हम को मारेंगे कैल्कुलेट करेंगे अभी आप देख सकते हैं कि यह फिजा आ रहा है करेंगे और यह जो पार्ट आ रहा है न यह ओविल के लिए शेफ ठीक ठाग नहीं आ रहा है तो चलिए ठीक कर लेते इसको भी रहा है और इस पार्ट को हम धोरा स्मूध कर लेते हैं अब यह बहुत सारा काम बाकी है इसमें तो करेंगे तो चलिए वन वाई वन काम कंप्लेट करते हैं इसको और इसको खोश, शिफ्ट पकरके इसको पजले करते हैं जोइन्टों फिर इसको और इसको और इसको करते हैं किबोर्ड में जे प्रेस करके डायरी जोइन करते हैं तो यह पार्ट हो गए और इसका भी सेम प्रोसेस यह हम थोड़ा आगे बारा लेंगे ताकि इसका लुक जो है वो सही आज़े इस पार्ट को स्मूथ करते हैं इसको भी ओविल दे के देखते कैसा लग रहा है अगर नहीं हुआ तो चेंज कर देंगे वान तैंट्रू इसको करा मार हाइट आप वो नम देंगे मार जाए करके इसको करना है मार जाए फिर करते हैं तो ठीक ठीक है इसके बाद जाएंगे इधर इसको पर तोरा काम करना करेंगा चलिए सेम प्रोसेस में वान चारी इसको पहले कट करना परेगा हमें पहले पार्ण ये तोनों उल्टा है तो एक ही साइड में जाना चाहिए तो रिवर्स कर लोगा करके त्री करोगा और करोगा ये बढ़ा दे तो इसको मार जाए करेंगे और इंट्र पिंड कर लेंगे अल्यक्स भार्ण सेम ओसे प्रोसेस में अवस्ब करेंगे। त्रीवरемся बस्वार प्राण तो करेंगे और कल्कूले के रिवर्स वीर करेंगे तो इसकल्कुलेट कुल एट कुब कर दो करनोंगे कुछा ने करनांगे कुछान एक एक बेर में पहले घर आसम पूलो तो आप लोग देख सकते हैं कैसे लग रहा है करके तो आगर का भी प्रोसेस सेम ऐसे ही करते जाएंगे तो आप देख सकते हैं और फिर इसको चूज़ करते हैं और चूज़ करके सेव एडिटर में जाके नॉर्मल डायरेक्ट हम थ्री एवन देके हाइट एड़ कर लेंगे तो इसका लोग भी लगवाग शही आयाएगा और इसका लोग आप देख सकते हैं कैसा आया करके ओके चलिए एग पर देख स्थे और चूज़ करें डेख सेव एडिटर ओपन करते हैं जाहरे हम करेंगे 1 mm, skillet देंगे 6, 7 mm हो जाएगा और करेंगे इसको हम मार जाएगा इस पार्ट को देख सकते हैं कैसे बन बाए है ठीक है और फिर हम इसको अंदर में जो पार्ट करेंगे से प्रोसेस करेंगे से प्रोसेस रहेगा आपका ते गले यह प्लोगने झाल झाल झाल